तो नमस्कार भाई लोगों, आप सभी का स्वागत है इस ब्लॉग के अंदर। अभी हम खेत में बैठे हुए हैं। ये चना लगा हुआ है सामने जो आपको दिख रहा है, इसमें सिंचाई लगी हुई है, पानी हो रहा है इसमें, वहाँ मोटर लगी हुई है, वहाँ पे भी जाके आपको दिखाता हूँ मैं। ये यहाँ पे अपने यहाँ पे खटिया डली हुई है, ठीक है। ये मैं जहाँ पे बैठा हुआ हूँ ये बहुत अच्छी जगह है। यहाँ पे सारा अपना खाने पीने की व्यवस्था भी यहाँ पूरी प्रॉपर बनी हुई है, ठीक है, पानी वगैरह। और ये अपने खेत है, ठीक है। अभी मैं जहाँ बैठा हुआ था उसका मैं दिखाता हूँ नज़ारा आपको। देखो यहाँ अंदर बैठा था, पलंग डला हुआ है प्रॉपर, ठीक है, चूल्हा भी बना हुआ है कुछ खाने पीने के लिए अगर अपन को बनाना है तो। यहाँ पे अच्छा लगता है, लेकिन ठंड थोड़ी सी ज़्यादा होती है। ठंड होने का रीज़न ये है कि यहाँ पे क्या है कि नदी बनी हुई है और नदी से ही अपने पास खेतों में पानी जाता है। ये नदी बनी हुई है भाई साहब, देख लो आप, ये नदी बनी हुई है, हैं? अब ये नदी बनी हुई है, इसमें ये लगी अपनी एक मोटर, इस मोटर से पानी जा रहा है इस खेत के अंदर, ठीक है। खेत बहुत लंबा चौड़ा है, इसमें पूरे में चना लगा हुआ है भाई साहब, ठीक है। और ये देखो, ये लाइट आई है बहुत दूर से, वहाँ से बहुत दूर से, लगभग एक किलोमीटर दूर से लाइट आई हुई है। और पानी बहुत है, पानी की कोई टेंशन नहीं है, अभी भी धार चल रही है, धीरे धीरे पानी आ रहा है। और ये जो जगह है, इस जगह का पानी भाई साहब कभी ख़त्म ही नहीं होता, बहुत गहरी जगह है यहाँ पे, है ना। अभी भी ये मतलब जहाँ पे ये पानी है ना, यहाँ पे अगर दो हाथी खड़े करें ऊपर नीचे तो बराबर आएगा, तो मतलब यहाँ पर बहुत गहरा है, ठीक है। अब थोड़ा सा लेके चलता हूँ, यहाँ पे अपनी ये टापरी बनी हुई है भाई साहब, यहाँ टापरी में अपन रात में सोने का काम होता है, अपनी मोटर वगैरह रखी हुई है तो इसकी रखवाली करनी पड़ती है अपन को। ये देखो आप, यहाँ पे कुछ ये गेहूँ लगे हुए हैं अपने ये वाले खेत में, ये लगातार तीन खेत हैं अपने पास में, तीन खेत लगातार ये हैं, और पीछे वहाँ पर भी है, वहाँ पे अपना एक आम का पेड़ भी लगा हुआ है भाई साहब। तो ये जो पूरा एरिया है इसमें अपनी खेती है पूरी, ठीक है। उसके पीछे अगर जाएंगे तो फिर दूसरे के खेत हैं, ठीक है। तो ये रही अपनी यहाँ पे, तो अपन यहाँ पे क्या है कि रहते हैं सुबह, ठीक है, और अपना जो गांव है फिर वहाँ पे चले जाते हैं अपन। इसमें टाइम लगेगा क्योंकि अभी सिंचाई इसमें भी होने वाली है, ये पूरी जगह में अपनी सिंचाई होने वाली है, तो लगभग काफ़ी टाइम लग जाएगा सिंचाई होने में, क्योंकि एक ही मोटर है। और ये चना भी आप देख सकते हैं कितना बेहतरीन हो रहा है, चने की भाजी भी बहुत बिकती है और ये खाने में भी बड़ा अच्छा लगता है। जैसे मैं ये तोड़ तोड़ूँ, ठीक है, ये तोड़ूँ मैं, जैसे ये मैंने तोड़ लिया, तो ये खाने में क्या बहुत स्वादिष्ट भी लगता है, और क्या है इसमें प्रोटीन भी बहुत ज़्यादा होता है। जैसे मैं इसको खा रहा हूँ, अभी मैंने खा लिया, अब ये पे देखो आप क्या बेहतरीन लग रहा है। इसमें भी पानी होना बाकी है, मेरे को थोड़ा एक और खाना पड़ेगा क्योंकि स्वाद काफ़ी अच्छा है और ये बहुत फ़ायदेमंद सेहत के लिए होती है। वहाँ पे अपन जाएंगे तो बहुत सारे तुलसी के पेड़ भी लगे हुए हैं, तुलसी के पेड़ भी जो पत्ते होते हैं वो भी बहुत इम्यूनिटी के लिए बहुत बेस्ट माने जाते हैं, उनसे कोई बीमारियां नहीं होती, बीमारियों से लड़ने की क्षमता आ जाती है। वहाँ पे भी देखो अगर मौका मिलेगा तो लेके जाऊँगा, नहीं तो फिर बाद में कभी देखेंगे।